सब्सक्राइब कीजिए Indian Tailoring को और घंटी पर दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी अस्तर वाली Kurti की Cutting, जो आप बहुत आसानी तरीके से काट सकते हैं। तो जैसे आप नए हैं और आप घर पे अस्तर वाली Kurti बनाना चाहते हैं तो आप कैसे बनाएंगे तो मैं आपको बताती हूँ। जैसे ये हमारा ये कपड़ा है तो हमें लॉन्ग Kurti बनानी है। तो ये तो हमारा आगे का पल्लर है और ये निकला है जो हमारा पैकेट में, ये पीछे का पल्लर है। तो हमें ये देखना है कौन सा आगे का है कौन सा पीछे का। तो ये पीछे का है और ये आगे का, और इसमें निकला है अस्तर। तो इसमें हमारी सलवार भी बनेगी और Kurti में अस्तर भी लगेगा। तो हमें इसके नाप की Kurti बनानी है, अस्तर वाली Kurti बनानी है। वो हमारी Kurti फिटिंग की है, फिटिंग का नाप हमारा ये रहेगा और लंबाई हम जितनी रखना चाहें उतनी लंबाई रख सकते हैं। तो देखिए ये हमारा जो कपड़ा है इसी के बराबर हम लंबाई रखेंगे Kurti की। लॉन्ग Kurti बनाएंगे तो हम पहले इसका नाप ले लेंगे जितनी हमें लंबाई रखनी है। और ये बॉर्डर है इसको हटा लेंगे, इसको हम दोबारा से बाद में लगाएंगे। बॉर्डर को निकाल के हम बाद में लगाएंगे। जब भी आप घर पे Kurti बनाएं तो जैसे आपका बॉर्डर है तो आपको निकालना ज़रूरी है। ये बॉर्डर हमने निकाल लिया जो हम बाद में लगाएंगे। देखिए इसको हमें डबल करना है। पहले हमारा ये गला है, यहाँ से हम इसको बराबर करके डबल कर लेंगे। यहाँ से हमारा बॉर्डर बराबर होना चाहिए। अब ये तो हमारी लंबाई हो गई यहाँ से और यहाँ तक जितनी हमें लंबाई रखनी है उतनी हम लंबाई पूरी रखेंगे। अब देखिए ये हमारी Kurti है। तो आप अगर नहीं है तो इसी तरीके से बड़ी आसानी से बना सकते हैं घर पे ही Kurti. तो इसको हम डबल करके निशान लगा लेंगे। ये हमारी बंद वाली साइड है तो यहाँ पे हम ये बंद वाला इस तरीके से रखेंगे और यहाँ तक हमारा गला गला है तो यहाँ तक हम इसको रखेंगे। ये हमारी फिटिंग की Kurti है। तो हम इसको एक इंच या आधा इंच ज़्यादा इसको थोड़ा सा ढीला रखेंगे क्योंकि ये अस्तर वाली है। तो यहाँ पे निशान लगा लेंगे।
जितना हमें घेर रखना है उतना हमारा ये निशान लग रहा है। अब ये हमारा निशान फिटिंग का है, अब इसको हटा देंगे। अब यहाँ पे हम शोल्डर का नाप लेंगे। अब यहाँ पे हमारा जो शोल्डर है वो साढ़े दस इंच है, तो साढ़े दस इंच के आधे सवा पाँच होते हैं, तो हम यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लेंगे। साढ़े पाँच इंच साढ़े पाँच इंच हमारे शोल्डर रहेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। बाकी जो ऊपर का कपड़ा है उसको काट लेंगे। हमें गले के बराबर ही कपड़ा रखना है, थोड़ा आधा इंच यहाँ पे ज़्यादा रखेंगे सिलाई के लिए कपड़े को। अब देखिए यहाँ पे हमने साढ़े पाँच इंच शोल्डर लिए। अब इसके आरोमल लेंगे हम छः इंच के बराबर, हमें छः इंच लेना है और इसमें हमें गोलाई का शेप इस तरीके से। अब इसके बाद हम एक एक इंच यहाँ पे सिलाई के लिए अलग से लेंगे कपड़े को और इसमें जोड़ देंगे इस तरीके से। अब नीचे तक हम एक एक इंच ज़्यादा लेंगे क्योंकि नीचे के हमें चाक भी बनानी है, तो हमें कपड़ा अंदर के साइड दबाना है, तो हमने एक एक इंच नीचे तक निशान लगा लिया। अब यहाँ से हमारा गला बराबर हमें देख के Cutting करना है। अब ये जो पट्टी है ये हमारी जो फिटिंग हो जाएगी Kurti की, उसके बाद हम इसको ऊपर से लगाएंगे यहाँ पे। अब ये पीछे का जो कपड़ा है हमारा, इसको भी हमें डबल करना है और इसको इस तरीके से लंबाई में देखना है, हमें लंबाई में काटना है कपड़े को, हमें तिरछा नहीं काटना है। हमेशा हम Kurti का कपड़ा काटें तो लंबाई में काटें, लंबाई में ज़्यादा सफाई आती है। अब इसके बाद हम इसको इस तरीके से रखेंगे। अब इसी के बराबर हमें पीछे का पल्ला निकालना है। अभी हमारे आगे और पीछे के दोनों पल्लर कट गए। अब ये कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से हम बाजू निकालेंगे। बाजू के लिए हम कपड़े को डबल करेंगे। अब जैसे हमने आरोमल छः इंच के लिए, तो ये कपड़े की चौड़ाई लेंगे हम साढ़े सात इंच, यानी पंद्रह इंच हमारे कपड़े की चौड़ाई होनी चाहिए।
अब यहाँ से हम बाजू की लंबाई का नाप लेंगे। इसकी लंबाई है सत्रह इंच। कपड़े की लंबाई हम लेंगे उन्नीस इंच, दो इंच ज़्यादा, और इसकी चौड़ाई पंद्रह इंच कपड़े की। अभी हमारी डबल है, दोनों बाजू का कपड़ा है। अब इसको हम एक बार और डबल करेंगे इस तरीके से। अब बाजू की Cutting करेंगे तो ये हमारा जो खुली वाली साइड है यहाँ पे निशान लगा लेंगे Cutting का। यहाँ पे हम तीन इंच पे निशान लगाएंगे लंबाई में, और इसको हम इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे सात इंच तक। अभी हमने यहाँ पे तिरछा निशान लगा दिया। अब उसके बाद हम यहाँ पे गोलाई का शेप देंगे। इसमें ही हमें गोलाई देनी है, गोलाई में Cutting करनी है। अभी हो गई हमारे बाजू की Cutting. अब मोरी पे निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हमारी मोरी है एक इंच ज़्यादा, जो हमारा सिलाई के लिए चाहिए कपड़ा, इसको हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अभी हमारी बाजू की Cutting हो गई। अब ये हमारा जो सलवार का कपड़ा है और ये इसमें से हमें अस्तर लगाना है। अब ये जुड़ा हुआ है इसमें, तो हमें उतना ही कपड़ा चाहिए अस्तर के लिए। तो पहले हम इसका अर्ज देख लेंगे। इसका अर्ज कितना है, हमारे घेर के बराबर है, तो हम इसको लंबाई में काट लेंगे इस तरीके से। तो ये हमारा अस्तर तो बराबर है। चौड़ाई में हमने कपड़े को देख लिया है, बराबर है चौड़ाई हमारी। जितनी हमारे घेर है Kurti में उतना हमारा ये कपड़ा चौड़ाई में है। अब हम इसको अच्छे से डबल करेंगे। अब ये हमारा आगे का पल्ला है, इसको इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से। अब हमें जैसे जितना ऊंचा अस्तर लगाना है उतना हम यहाँ से Cutting कर लेंगे, क्योंकि कपड़े से जो हमारा कपड़ा है उससे हमें अस्तर छोटा रखना है। तो हम यहाँ पे पाँच इंच छोटा रखेंगे अस्तर को। यहाँ पे निशान लगा लेंगे, पाँच इंच छोटा रखना है।
अब ये आरोमन काट लेंगे। अब ये दोनों पल्लर हैं हमारे, तो पहले हम इस पे आगे का पल्लर रखेंगे इस तरीके से, और हाथ से पहले इस पे कच्ची कर लेंगे, जिससे हमारा साड़ी जो हमारा अस्तर है वो अच्छे से इसमें फिट हो जाए। जब भी हम इसकी फिटिंग करेंगे, कपड़े को अच्छे से रख के इसके ऊपर पहले हमें यहाँ पे कच्ची करनी है। और ये हमारा जो कपड़ा है यहाँ से हम चाक बनाएंगे तो ये हमारा अस्तर अंदर की साइड इस तरीके से दब जाएगा। यहाँ पे थोड़ा छोटा है ना, तो इस तरीके से हमारे चाक बनेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें ये कहाँ तक खुला रखना है उतना हमें निशान लगाना है चाक के लिए। यहाँ से हम सूट को नापेंगे कि हमें कहाँ तक खुला रखना है, तो यहाँ से हम इसको इस तरीके से नापेंगे। तो यहाँ पे बीस इंच है, बीस इंच से हम इसको खुला रखेंगे तो बीस इंच पे हम निशान लगा लेंगे। यहाँ से ऊपर से यहाँ पे निशान लगा लेंगे, कैंची का थोड़ा सा कट लगा लेंगे। अब इसी तरीके से हम दूसरे पल्लर पे भी निशान लगा लेंगे और बड़ी आसानी से घर पे हम अस्तर वाली Kurti बना सकते हैं। अगर आप नए हैं तो इसी तरीके से आप Kurti को रख के Cutting कर लें। और बुकरम का गला बनाएंगे तो बहुत अच्छा आएगा। जैसे हमें लंबाई रखनी है गले की, उतनी हम लंबाई में बुकरम को काटेंगे और गला बनाएंगे। तो ये हो गई हमारी अस्तर वाली Kurti की Cutting. अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वो भी घर पे बड़ी आसानी से अस्तर वाली Kurti बना सकें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।